हेलो गाइस तो फाइनली WBJEE 2024 का Counselling स्टार्ट हो गया है बट बच्चों का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस। तो मैं आप लोगों को बता दूं, पहले 16 जुलाई तक लास्ट डेट है, 16 जुलाई तक, तो बहुत टाइम है। एकदम वीडियो को अच्छे से देखो, एकदम स्टेप बाय स्टेप पूरा बताऊंगा, उसके बाद तुम लोग जाके अप्लाई करो, क्योंकि प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो सिंपल क्या करोगे, इसी वेबसाइट में आ जाओगे W B J B dot N I C dot in. तो सिंपल ये वाला ऑप्शन जो है इसमें क्लिक कर दोगे, ठीक है। तो देखो अभी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है और बहुत सारे स्टूडेंट एक साथ अप्लाई कर रहा है, तो इसीलिए थोड़ा बहुत लैग हो सकता है, तो बहुत ही ध्यान से करना, ठीक है। तो सिंपल अभी तुम लोगों को क्या करना होगा, न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, ये जो ऑप्शन दिया हुआ है इसमें क्लिक करना होगा, ये जो ऑप्शन, ठीक है, इसमें क्लिक करोगे तो मैंने ऑलरेडी ये सारा इंस्ट्रक्शन अच्छे से पढ़ लिया, तो I agree में क्लिक करोगे, ठीक है, और नेक्स्ट पेज में आ जाओगे। सो, यहाँ पे आप लोगों को तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप लोगों ने ओनली Jee Main दिया था तो ऊपर वाला Jee Main ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, और अगर आप लोगों ने WBJEE और Jee Main दोनों ही दिया था तो दोनों ही का ही एक मिनट देखो बोथ रैंक होना चाहिए, have both WBJEE and JEE Mains rank अगर होता है तो ही बोथ ऑप्शन में क्लिक करो, अदरवाइज Jee Main है तो Jee Mains, WBJEE दिया तो WBJEE। तो मेरे पास ओनली WBJEE का रैंक है तो मैं ओनली WBJEE का दिखाऊंगा, तो सिंपल WBJEE में क्लिक करो। तो और अगर तुम लोग इधर बोथ WBJEE या Jee Main सेलेक्ट करते हो तो देखो इसमें तुम लोगों का WBJEE roll number, JEE Mains application number, ये सारा कुछ एंटर करना होगा, ठीक है। और अगर ओनली तुम लोग Jee Main देते हो तो इधर ओनली Jee Main का एप्लीकेशन नंबर एंटर करना होगा, ठीक है। समझ में आ गया। तो मेरे पास ओनली WBJEE का है तो डब्ल्यू बी सेलेक्ट कर कर लिया, तो मुझे ओनली WBJEE का रोल नंबर एंटर कर लेना है, ओके। उसके बाद आपका नाम पूरा कैपिटल लेटर में लिख लेना है, जो आपके WBJEE admit card में है वही लिखना है, और मदर्स नेम जो WBJEE application करते टाइम जो नाम लिखा था वही नाम लिखना होगा, और डेट ऑफ बर्थ जो WBJEE application करते टाइम जो डेट ऑफ बर्थ डाले थे वो लिखना होगा। अगर आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दिया था आप लोगों ने WBJEE application करते टाइम, तो वो गलत डेट ऑफ बर्थ ही डालना पड़ेगा, और अगर सही वाला डालते हो तो ये फेच नहीं होगा, इसीलिए गलत डेट ऑफ बर्थ ही डालो जो पहले डाला था। उसके बाद जब तुम लोग जाके एडमिशन लोगे किसी Colleges में, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा फर्स्ट राउंड में, तब तुम बोल देना कि मेरा जो डेट ऑफ बर्थ है वो मैंने गलत डाल दिया था, आप जस्ट वो ठीक कर दीजिए, तो वो वेरिफिकेशन के टाइम वो ठीक किया जाएगा, ठीक है। अभी ठीक नहीं हो सकता, अभी जो डेट ऑफ बर्थ तुमने पहले डाले थे वही डेट ऑफ बर्थ तुमको इधर डालना होगा, क्लियर है, क्योंकि बहुत सारे का स्टूडेंट का इसमें प्रॉब्लम आ रहा था। उसके बाद सिक्योरिटी पिन देके सबमिट कर लेना है। तो मैं एक एक करके सब कुछ एंटर कर लेता हूँ। सबमिट में क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली तुम्हारा roll number, candidate name, mother's name automatically सब कुछ फेच हो जाएगा। सो अभी तुम लोगों को mobile number and email address डालना है। तो मोबाइल नंबर आप लोगों का ऑन एक्टिव होना चाहिए, ईमेल आईडी भी एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि इसी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे तुम्हारा सारा जितने भी क्वेरीज होगा, जितने भी पीडीएफ होगा, जितने भी इंफॉर्मेशन होगा, इसी पे आएगा। ओके, तो इसीलिए बहुत ही ध्यान से मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को डालना है। देन पासवर्ड चूज कर लेना है। पासवर्ड कैसे चूज करेंगे, जैसे कि A B C D, A capital letter, B C D small letter, at the rate one two three four, ऐसे। यानी आपका नाम भी हो सकता है, नाम का फर्स्ट लेटर आपका बड़ा हो जाए कैपिटल लेटर, बाकी small letter, then at the rate, then कुछ समथिंग न्यूमेरिकल्स। ओके, तो ऐसे आपको पूरा एंटर कर लेना है। देन आपको सबमिट एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देना है, ठीक है। देन आपको येस में क्लिक कर देना है। तो अभी आपके मोबाइल नंबर पे और आपके ईमेल पे एक ओटीपी गया है, आप किसी में भी एक का आप लोग अभी वेरीफाई करना होगा, ठीक है। तो मैं मोबाइल नंबर का वेरीफाई कर लेता हूँ। अभी क्या करना है, अभी आप लोगों को ये सारा स्टेप करना है। मेरा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया, एप्लीकेशन फॉर्म का फिल करना है, क्वालिफिकेशन डिटेल्स एंटर कर लेना है, contact details and final submit, ठीक है। तो सिंपल फिल एप्लीकेशन फॉर्म इसमें क्लिक करना होगा। ओके, चलो नेक्स्ट। तो अभी आप लोगों का जो पहले से ही डाल के रखे थे वही सारा इन्फॉर्मेशन फेच कर लेगा, जैसे gender male, nationality Indian, state of domicile West Bengal, category general EWS तो मैंने पहले ही चूज़ किया था, ठीक है। मेरा पीडब्ल्यूडी स्टेटस है नो, यानी फिजिकल हैंडीकैप नो है। ट्यूशन फी वेवर के ऊपर बात कर लेता हूँ। ट्यूशन फी वेवर येस अगर आप लोगों ने पहले किए थे तो आप लोग ट्यूशन फी वेवर का जो पीडीएफ है वो डाउनलोड करा के आपको बीडीओ, एसडीओ, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या ए गैजेट ऑफिसर से आपको सिग्नेचर करवाना होगा, तो ही आप लोगों को टीएफडब्ल्यू सर्टिफिकेट का जो सीट है उस सीट में एडमिशन मिलेगा। मान लो आप लोगों ने अभी टीएफडब्ल्यू सीट को नो कर दिया या फिर येस कर दिया और चॉइस फिलिंग करते टाइम आप लोग टीएफडब्ल्यू का सीट भी डाल दिया और फर्स्ट राउंड में आपका टीएफडब्ल्यू सीट भी आ गया, तो अगर टीएफडब्ल्यू सीट आ जाता है तो आप लोगों को टीएफडब्ल्यू सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा। और अगर मान लो टीएफडब्ल्यू सर्टिफिकेट आप लोग इधर ईएस किए थे और टीएफडब्ल्यू का सीट का चॉइस फिलिंग में नहीं दिया और आप लोग कोई जनरल या एससी एसटी में सीट आ गया, तो उस केस में टीएफडब्ल्यू सर्टिफिकेट का कोई नीड नहीं है, आपको कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चाहे आप इसमें येस करो या ना करो, अगर टीएफडब्ल्यू का सीट आता है तो ही आप लोग टीएफडब्ल्यू सर्टिफिकेट को सबमिट करना होगा कॉलेजेस में, अदरवाइज नॉट, ठीक है। तो अभी नीचे आ जाओ, तो इसमें देखो whether qualify in NATA 2024 exam, JEE mains 2024 exam, no. तो मैंने अगर आप लोगों ने नाटा 2024 एग्जाम दिए थे या फिर Jee Mains 2024 बी आर्किटेक्चर का एग्जाम दिए थे तो आपको इधर येस करना होगा, अदरवाइज आपको नो करना होगा। तो मैंने नहीं दिया था तो नो, ठीक है। अभी इसमें अकाउंट होल्डर यानी इसमें बैंक अकाउंट का नाम देना होगा, बैंक अकाउंट का नंबर देना होगा, आईएफएससी कोड डालना होगा। तो ये किसका डालोगे, ये जो कैंडिडेट का नाम है उसके उसी का डालना होगा, क्योंकि आगे जो रिफंड आएगा उसी बैंक अकाउंट में डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है। तो अभी ये अपलोड भी करना होगा आप लोगों को, चॉइस दिया हुआ है, ओके। तो चलो अभी एक एक करके ये पूरा हम डाल लेते हैं। देन सारा कुछ इन्फॉर्मेशन एंटर करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर दोगे, देन येस। देन आ जाओगे क्वालिफिकेशन डिटेल्स, ओके। तो सिंपल इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्हारे टेंथ में इंग्लिश सब्जेक्ट में कितने मार्क्स मिला था वो एंटर कर लेना है। पासिंग क्या हुए थे तो पास लिख लो, लिख लोगे। और मैक्स मार्क्स कितने में हो रहा था, 100 में, और कितना इंग्लिश में मिला है वो तुमको इधर एंटर कर लेना है, ठीक है। अभी नीचे आ जाओ क्लास ट्वेल्व में, तो क्लास ट्वेल्व जो पासिंग स्टेटस है वो पास करना होगा और पासिंग जो ईयर है कौन से ईयर में पास आउट हुए थे वो तुम्हारे रिजल्ट में लिखा होगा, ठीक है, जाके देख लेना। तो मैं पास हुआ था 2023 में और बोर्ड कौन सा है वो पहले तुमको सिलेक्ट कर लेना है, West Bengal Council of Higher Secondary Education, तो मैं ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। रिजल्ट मोड कौन सा होना चाहिए, परसेंटेज, तो हम लोग का परसेंटेज है तो मैंने सिलेक्ट कर लिया। अभी मैक्सिमम मार्क्स कितना बैठेगा, ठीक है, तो हमारे यहाँ जो वेस्ट बंगाल में होता है वो 500 मैक्सिमम मार्क्स होता है और ऑप्टेड मार्क्स आपके रिजल्ट में लिखा रहेगा, तो सिंपल आपको वो पुट कर देना है 360, ओके। और जब ये परसेंट क्लिक करोगे तो परसेंटेज ऑटोमेटिक फेच कर जाएगा 72, ओके। अभी नीचे आ जाओ तो इंग्लिश में मुझे कितना मिला था, तो ये पास करना होगा और सभी में पास करो। सेकेंड लैंग्वेज क्या था, फिजिक्स, ये कर दोगे, देन इसको पास और पास कर दोगे, तो ऐसे आपको करना होगा, ठीक है। देन आ जाओ नीचे बायोलॉजी, बायोलॉजी अगर है तो करो, अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मेरा बायोलॉजी था तो बायोलॉजी मैं कर लिया और बाकी मेरा इसमें से कोई भी नहीं था तो मैं नॉट एप्लीकेबल करूंगा, ठीक है। सेकंड मेरा इसमें भी कोई नहीं है तो मैं इधर नॉट एप्लीकेबल करूंगा। अगर आपका है तो इधर जस्ट आपको सिलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो सिंपल आपको नॉट एप्लीकेबल करना होगा। अभी क्या करना है, ये सभी में आप लोग को 100 लिख देना है क्योंकि मैक्सिमम आपका 100 ही है, ठीक है। अभी इंग्लिश में आप लोग कितना मिला था वो पहले आप लोग को एंटर कर लेना है, तो मुझे इंग्लिश में 90 मिला था, ठीक है। ये पहले आप लोग को एक बार मिला लेना है कि सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं। तो सारा कुछ अच्छा से देखने के बाद सेव एंड नेक्स्ट में जस्ट क्लिक कर देना है, देन येस में क्लिक करना। देन नेक्स्ट आ जाओगे कॉन्टैक्ट डिटेल्स, तो इसमें देखोगे तुम लोगों का ऑलरेडी कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऑलरेडी लिखा रहेगा, ठीक है। तो एक बार मिला लेना सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं। देन उसके बाद same as corresponding address just simple कर दो, अगर सेम रहता है परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंट एड्रेस सेम रहता है तो सेम एज कर दोगे, ठीक है। देन सिंपल कर दोगे सेव एंड नेक्स्ट में। देन देखो तुम लोगों का पूरा ये आ जाएगा प्रोफाइल, ठीक है, जैसे तुम लोगों ने किया था तो वैसे ही पूरा आ गया। देखो इधर तुम लोगों का रैंक भी शो करेगा, डब्ल्यू बी जे में कितना रैंक आया है, ओके। और नीचे आ जाओ, अभी इंग्लिश में कितना परसेंटेज मिला था वो भी आ गया, ओके। फिजिक्स केमिस्ट्री तुम्हारा इंग्लिश में बायोलॉजी में कितना मार्क्स है वो भी आ गया, ओके। अभी नीचे चले आओ, नीचे तुम्हारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आ गया, परमानेंट एड्रेस भी आ गया, तुम लोगों का बैंक अकाउंट नंबर भी शो कर रहा है। जस्ट सिंपल इधर क्लिक करके देख सकते हो कि ठीक है कि नहीं वो वाला। देखो ये मैंने अपलोड किया था तो वही शो कर रहा है इधर। देन अगर सब कुछ अगर ठीक ठाक रहता है सिंपल इसमें क्लिक करोगे और फाइनल सबमिट में क्लिक कर दोगे, देन येस में क्लिक कर दोगे। देन फाइनली अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो आप लोगों को टोटल अवेलेबल चॉइस ये शो करेगा, और अगर कुछ भी गलत इन्फॉर्मेशन डाल देते हो तो टोटल अवेलेबल चॉइस में जीरो शो करेगा, आप लोग काउंसलिंग में बैठ नहीं पाओगे, नॉट एलिजिबल हो जाओगे आप लोग, तो ओके। तो मैंने जैसे किया वैसे आप लोगों को पूरा अच्छे से करना होगा। अभी क्या करना होगा, देखो ये मेरा इतना चॉइस है 833 और अनफिल्ड ये है। तो अभी हम लोग क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन फीस पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो सिंपल पे रजिस्ट्रेशन फीस में क्लिक करोगे, उसके बाद चॉइस फिलिंग कर पाओगे, ठीक है। तो देखो फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, तो ऑनलाइन पेमेंट में क्लिक कर दोगे, पे फी करोगे। इधर आप लोगों को चूज़ कर लेना है एच डी एफ सी, सबसे बेस्ट है यही है। तो जस्ट प्रोसीड फॉर पेमेंट। तो मैं यूपीआई से करूंगा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ आप लोग यूपीआई से भी करो, फ़ोनपे से। तो वेरीफाइड होगा, उसके बाद प्रोसीड में क्लिक कर दो। अभी फ़ोन में आप लोगों का फ़ोन पे जो है ऐप है उसको ओपन करना होगा। आपका एक पॉपअप आएगा पाँच सौ रुपीज़ पेमेंट करका, पे नाउ में क्लिक करोगे जस्ट, ठीक है। देन पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ नीचे आ जाएगा। देन आप लोगों को आपका जो पिन है वो डालना है। तो डालने के बाद आप लोगों का इधर से मोबाइल से पेमेंट हो जाएगा। पेमेंट हो जाने के बाद ऑटोमेटिकली आप लोगों का रिडायरेक्ट हो जाएगा। देखो your transaction has complete successfully, success हो गया। अभी गो बैक में क्लिक करना है। अभी देखो चॉइस फिलिंग का ऑप्शन एनेबल हो गया, ठीक है। तो अभी चॉइस फिलिंग कर पाओगे, तो चॉइस फिलिंग में जाओ। तो चॉइस फिलिंग में पहले आप लोगों का पासवर्ड एंटर कर लेना है। तो ये पासवर्ड मैच होने के बाद आप लोगों का ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या करोगे, मैंने जो लिस्ट दिया था, मेरा एक वीडियो था लिस्ट का पूरा, तो उस लिस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग करना होगा और आपके रैंक के अकॉर्डिंग करना होगा, ठीक है, कि कौन सा पहले दूँ। तो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं फर्स्ट ऑफ ऑल कल्याणी को रखना चाहूँगा, तो कल्याणी सिलेक्ट कर लिया, तो, तो कल्याणी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग College आ गया। तो कल्याणी का जितने भी आप लोगों का ये प्रोग्राम है वो आ जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं दूंगा सी एस सी को, तो पहले C S C T F W रखूँगा, ऐसा ही करना, टी एफ डब्ल्यू पहले रखना, देन उसके बाद सी एस सी का जो नॉर्मल है वो रखूँगा, ठीक है। उसके बाद मैं लूँगा I T T F W, उसके बाद मैं रखूँगा आई टी नॉर्मल, उसके बाद मैं रखूँगा ई सी टी एफ डब्ल्यू, उसके बाद रखूँगा ई सी नॉर्मल, ठीक है। तो अगर आप लोग नॉन कोर ब्रांच में आईटी सेक्टर में पढ़ना चाहते हो तो ये आप लोगों का बेसिक जो होगा हो सकता है, ऐसे आपको करना होगा, ठीक है। अभी मैं नेक्स्ट डालूंगा आ, आपका जलपाईगुड़ी, ओके। तो जलपाईगुड़ी मैंने सेलेक्ट कर लिया, जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग College. तो अब इसमें भी मैं देखूंगा कि कौन सा पहले देना है, टी एफ डब्ल्यू पहले देना है, तो C S C T F W पहले दे दिया, ठीक है। उसके बाद दे दिया सी एस सी ये। अभी तुम लोग को लग रहा होगा कि नहीं मुझे सी एस सी का प्रायोरिटी पहले देना है, ठीक है। तो पहले क्या करोगे, ये वाला जो C S C T F W है जलपाईगुड़ी का, इसको अप कर दोगे। जैसे मैंने अप किया, फिर से अप किया, फिर से अप किया, ठीक है। ऐसे तुम लोगों को पूरा करना है। तो देखो अभी क्या होगा, मेरा Kalyani C S C T F W आ गया एक पे, जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट College आ टी एफ डब्ल्यू आ गया दो पे, और कल्याणी सी एस सी आ गया तीन पे, और जलपाईगुड़ी जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग College है इसको भी मैं अप कर लूँगा। ऐसे आपको अप कर लेना है, ठीक है।
तो जलपाईगुड़ी भी आ गया मेरा इस पर। तो ऐसे मेरा चार सी एस सी हो गया, C S C T F W पहले, उसके बाद सी एस सी नॉर्मल। तो ऐसे ही आप लोगों को पूरा जितने भी Colleges है आप लोग कर रहे हो, जितना चाहे टोटल आप जितना टोटल आप लोगों को शो कर रहा है 800 Colleges, तो टोटल 800 Colleges ही आप लोग करो, ठीक है। तो देखो ये मेरा सारा चॉइसेस हो गया। अभी क्या करोगे, सेव एंड कंटिन्यू में क्लिक करोगे और save and go to home में क्लिक करोगे। सेव एंड कंटिन्यू मतलब कि ये सेव करना चाहते हो या कंटिन्यू करना चाहते हो, और save and go to home में जाओगे। अभी तुम लोग चॉइस लॉक नहीं कर पाओगे क्योंकि चॉइस लॉक एनेबल नहीं हुआ है, ठीक है। चॉइस लॉक अब आप लोग जब एनेबल हो जाता है लॉक कर पाओगे, अदरवाइज लॉक नहीं कर पाओगे। और सीट अलॉटमेंट रिजल्ट इधर आप लोगों का शो करेगा जो अभी तक एनेबल नहीं हुआ है। तो I hope आप लोगों को ये वाला वीडियो अच्छा लगा है, तो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।